दोस्तों, मैं Sanjay Bhagat. आज हम पलाश के औषधि गुणों के विषय में चर्चा करने जा रहे हैं दोस्तों। आप अगर हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। अगर ये जानकारी अच्छा लगे तो आप दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और ये खूबसूरत लाल लाल फूल आप देख सकते हैं, ये पलाश के फूल हैं। पलाश के विषय में बहुत से दंत कथा, लोक कथा प्रचलित है और पलाश के विषय में बहुत कई तरह की जानकारी है दोस्तों। आज हम इनके औषधि गुणों के विषय में जानेंगे। पलाश के फूलों को क्या क्या उपयोग कर सकते हैं दोस्तों। तब तक हमारे वीडियो में बने रहें, आगे हम आपको बताएंगे दोस्तों। दोस्तों, आज इसके औषधि गुणों के विषय में चर्चा करते हैं। ये पलाश के आप देख रहे हैं फूल है और इस तरह से ये फूल खिले होते हैं लाल लाल। और पलाश का जो पत्ता होता है और इस प्रकार का पत्ता है दोस्तों, आप ये देख सकते हैं। इसमें तीन पत्ता होता है मुख्य रूप से। सभी पलाश के तीन ही पत्ते होते हैं। आप पहचान देख सकते हैं इसी प्रकार से जब बड़ा कुछ होता है तो इस प्रकार का होता है दोस्तों। आगे चलिए इसके औषधि गुणों के विषय में बता दें। ये मूत्र रोग के लिए बहुत उपयोगी है। जिसको गर्मी हो गया है, आपको शरीर में गर्मी है तो उसमें इसके फूलों को आप रात में भिगो कर और उसको छान कर सुबह पी जाएं। जित कितनों भी गर्मी हो, रुक रुक कर पेशाब आता हो, उसमें यह बहुत उपयोगी है। इसको पीने से आपको गर्मी दूर हो जाएगा। और ये बहुत से आपके शरीर में यानी पेट के अंदर जो कीड़े होते हैं, जिनको कीमी कहा जाता है, अगर वो है तो आप इनके बीजों को, पलाश के जो बीज हैं उन बीजों को आप रात में भिगो कर और उसे मसल कर काढ़ा तैयार करके आप गुड़ के साथ उसको सेवन करिएगा तो उससे आपको पेट में जो कृमि हैं, कीड़े हैं, वो आपको ख़त्म हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। और ये दोस्तों, ये जो आप डंठल देख रहे हैं, ये पलाश का जो कोमल है, उस डंठल को आप ताकत के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। कमजोरी और ताकत के लिए यह डंठल को आप पीस कर पत्ता समेत और जो डंठल है इसको सहित आप पीस कर आप इसको उपयोग करें, इसका सेवन करें, इससे आपको ताकत मिलेगा। स्किन का जो प्रॉब्लम है, स्किन प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगा। खाज खुजली है तो इस डंठल को जो पत्ता है, आप इसको डंठल सहित पीस कर उस स्थान पर लगाएंगे, खा दाद खाज खुजली सभी मिट जाएगा दोस्तों। और इसके कई गुण हैं। जो ये पत्ता आप देख रहे हैं, ये पलाश के जितने भी फूल पत्ती छाल है सभी को मिलाकर आप एक पंचांग बना लें। पंचांग बनाकर आप इसको सेवन करने से आपके शरीर में जो खून है, खून को सफाई करता है, खून को ये बहुत लाभदायक है। ये जो है आपके शरीर में फोसे फुंसी जो होता है उन सभी को फोड़ा फुंसी के लिए यह बहुत उपयोगी है। और इसको अर्क बनाकर आप इनके जड़ों को अर्क बनाकर गर्म पानी का अर्क बना लें, अर्क को आँख में डालने से इससे भी लाभ होता है दोस्तों। इसके बहुत अनेक फ़ायदे हैं दोस्तों। आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो ये मेरा कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। और चलिए दोस्तों आपको बता दें, अभी हम पेड़ पर चढ़े हैं और ये बहुत खूबसूरत सा फूल आप देख सकते हैं दोस्तों। ये प्रकृति का बहुत ही हमारा उपहार उपहार है। ये प्रकृति ने उपहार दिया है दोस्तों। इसका हम उपयोग करें और अपने जीवन को निरोग बनाएं।